हेलो दोस्तों, नमस्कार। K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। आज हम 500 सीरीज का सेकंड पार्ट करेंगे, जिसमें आपको 30 क्वेश्चन करने के लिए मिलेंगे। यह क्वेश्चंस topic wise हैं और लास्ट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये। अगर आपको क्वेश्चन पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपके पास वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण निर्मित करने के लिए एक शिक्षक को, फर्स्ट ऑप्शन है समूह गतिविधियों के दौरान समाज मिति के आधार पर उन्हें अपने समूह बनाने की अनुमति देनी चाहिए। सेकंड है सकारात्मक अंत वाली कहानियां सुनानी चाहिए। थर्ड है सुबह प्रत्येक बच्चे को अभिवादन करना चाहिए। फोर्थ है विभेद नहीं करना चाहिए और प्रत्येक बच्चे के लिए समान लक्ष्य सुनिश्चित करना चाहिए। यह क्वेश्चन 2012 CTET में आया हुआ है। तो आंसर दीजिए, 5 सेकंड का समय आपका। आंसर यह करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा फोर्थ, विभेद नहीं करना चाहिए और प्रत्येक बच्चे को या प्रत्येक बच्चे के लिए समान लक्ष्य निर्धारित करने चाहिए या सुनिश्चित करना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं हथियात में। मानव व्यक्तित्व परिणाम है, फर्स्ट ऑप्शन है केवल अनुवांशिकता का, सेकंड है पालन पोषण और शिक्षा का, थर्ड है आनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का, फोर्थ है केवल वातावरण का। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव व्यक्तित्व का परिणाम है किस प्रकार से, तो आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर एक करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड, आनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को भूमिका निभानी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन में नकारात्मक, सेकंड है अग्रमुखी, थर्ड है सहानुभूतिपूर्ण, फोर्थ है तटस्थ। यह क्वेश्चन 2011 CTET में आया हुआ है। आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सेकंड, अग्रमुखी भूमिका माता-पिता को निभानी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे की संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है खेल का मैदान, सेकंड है विद्यालय एवं कक्षा वातावरण, थर्ड है सभागार, फोर्थ है घर। यह क्वेश्चन 2011 CTET में आया हुआ है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को बेहतर तरीके से समझाया जा सकता है। तो आंसर दीजिएगा। आंसर हमारा यह करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सेकंड, विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, क्योंकि बच्चे का जो संज्ञानात्मक विकास यहाँ पे अच्छे तरीके से समझा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे खेलकूद की क्रियाएं होती हैं और बच्चे क्या एक दूसरे घुल मिल के चीज़ें करती हैं, तो बच्चे के विकास यहाँ पे बेहतर तरीके से हो पाएगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों की अभिवृद्धि साधारणतः आधारित होती है। फर्स्ट ऑप्शन है उनके अभिभावकों की चित्तवृत्ति पर, सेकंड है उनमें समकक्षियों की अभिवृद्धि पर, थर्ड है दूरदर्शन के प्रभाव पर, फोर्थ है बच्चों के सहयोदारों की अभिवृद्धि पर। क्वेश्चन यूपी टेट 2011 में आया हुआ है। क्वेश्चन पूछा रहा है कि समान या अलग अलग समजातीय समूह के व्यक्तियों के बच्चे की अभिवृद्धि साधारणतः किस पर आधारित होती है? तो आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर होना चाहिए यहाँ पे और फर्स्ट, उनके अभिभावकों की चित्त दृष्टि पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव विकास का दोनों के योगदान का परिणाम है। फर्स्ट ऑप्शन है अभिभावक एवं अध्यापक का, सेकंड है सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों का, थर्ड है वंशानुक्रम एवं वातावरण का, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो आरटेट 2011 में क्वेश्चन आया हुआ ये भी। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि मानव का जो विकास होता है किन दोनों का योगदान का परिणाम है? तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड, वंशानुक्रम और वातावरण का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है वीडियो अनुरूपण, सेकंड है प्रदर्शन, फोर्थ सॉरी थर्ड है स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव, फोर्थ है ये सभी। आरटेट में आया है 2011 में क्वेश्चन। क्वेश्चन पूछा रहा है कि प्राथमिक लेवल के जो बच्चे होते हैं, विद्यालयों के बच्चे हैं, तो उनके लिए सबसे बेहतर तरीका कौन सा हो गया मानते हैं आप? आंसर दीजिए यहाँ पे। तो आंसर करेक्ट हो यहाँ पे हमारा थर्ड, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। क्योंकि प्राथमिक लेवल पर बच्चे होते हैं वो स्वयं करते हैं, सेल्फ किसी कार्य को करते हैं तो अच्छी तरह से सीख पाएंगे। तो आंसर थर्ड है हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? फर्स्ट ऑप्शन है सह शैक्षिक क्रियाओं का प्रावधान, सेकंड है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, थर्ड है रुचियों की भिन्नता, फोर्थ है अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालय वातावरण। आरटेट 2011 में क्वेश्चन आया हुआ है ये भी। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि विद्यालय सॉरी बच्चों के या विद्यार्थियों के मानसिक विकास या स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए कौन सा तरीका सबसे बेहतर होगा या महत्वपूर्ण है? तो आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर करेक्ट हो यहाँ पे हमारा फोर्थ, अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालय वातावरण। क्योंकि मानसिक विकास के लिए अध्यापक का व्यवहार अच्छा होना चाहिए, आदर्श रूप में होना चाहिए और विद्यालय का वातावरण लोकतंत्री होना चाहिए, वहां पे अपनी बात रखने का या छात्रों को अधिकार होने चाहिए। तो आंसर हमारा हो जाएगा वहां पे फोर्थ वाला। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? फर्स्ट ऑप्शन है मनोविश्लेषण विधि, सेकंड है तुलनात्मक विधि, थर्ड है विकासीय विधि, फोर्थ है सांख्यिकी विधि। पी टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा गया है ये। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे विकासीय विधि, थर्ड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आती है तो लाइक करते हैं, साथ ही साथ में दोस्तों साथ में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपके पास नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, मानव जाति में कौन से व्यक्तिगत निर्धारक तत्व होते हैं जो मानव जाति की विविधता को बताते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है पर्यावरण का अंतर, सेकंड है आनुवंशिकता का अंतर, थर्ड है आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की अंतर्क्रिया, थर्ड है इनमें से कोई नहीं। पी टेट 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मानव जाति में कौन से व्यक्तिगत अंतर जो तत्व होते हैं निर्धारित करते हैं जो मानव जाति में विविधता को बताते हैं। आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड, आनुवंशिकता एवं वातावरण की अंतःक्रिया को, ये अंतःक्रिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी बच्चे के ऊपर वंशानुक्रम से पड़ने वाला प्रभाव नहीं है। क्वेश्चन नहीं है पूछा गया, इस प्रकार के क्वेश्चन सीटेट में पूछे जाते हैं। तो आंसर भी हमें क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग ही देना होगा। तो ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे, ऑप्शन हमारा फर्स्ट है शारीरिक लक्षणों पर प्रभाव, सेकंड है बुद्धि पर प्रभाव, थर्ड है चरित्र पर प्रभाव, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन को एक बार और दोबारा समझेंगे कि बच्चे के ऊपर वंशानुक्रम से पड़ने वाले प्रभाव, तो वंशानुगत से पूछा गया है क्वेश्चंस में, तो किस प्रकार से बच्चे के ऊपर प्रभाव पड़ते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पे शारीरिक लक्षणों पर प्रभाव पड़ता है, बुद्धि पर भी प्रभाव पड़ता है सेकंड के अकॉर्डिंग, थर्ड चरित्र पर भी प्रभाव पड़ता है। तो आंसर ये करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे फोर्थ हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। फर्स्ट ऑप्शन है स्किनर, सेकंड है पावलोव, थर्ड है थॉर्नडाइक, फोर्थ है कोहलर। क्वेश्चन में वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया के प्रतिपादक के सिद्धांत के बारे में पूछा गया, किस मनोवैज्ञानिक ये सिद्धांत दिया गया था। तो आंसर दीजिएगा यहाँ पे, आंसर हमारा करेक्ट होगा यहाँ पे फर्स्ट, स्किनर के द्वारा यह सिद्धांत दिया गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वंशानुक्रम और वातावरण परस्पर है। फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे हमारा निर्भर, सेकंड है पूरक, थर्ड है सहयोगी, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि वंशानुक्रम और वातावरण परस्पर हैं, किस प्रकार से हैं, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे।
तो जैसे कि अभी आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हमारा फोर्थ, ये सभी, क्योंकि अगर हम वंशानुक्रम और वातावरण की बात करें तो ये आपको सीटेट में पूरक भी मिल जाएगा, सहयोगी भी मिल जाएगा और निर्भर भी मिल जाएगा, क्योंकि दोनों पे ये तीनों के अकॉर्डिंग बच्चे का विकास होता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ये सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसके अनुसार वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है? फर्स्ट ऑप्शन है रॉस, सेकंड है प्याजे, थर्ड है स्किनर, फोर्थ है हरलॉक। क्वेश्चन पूछा रहा है किस मनोवैज्ञानिक ने यह कहा है कि वातावरण द्वारा वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय आपके पास में। करेक्ट आंसर होगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा, रॉस के द्वारा कहा गया कि वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हम शिक्षा के द्वारा बालक का कुछ विकास कर सकते हैं, कुछ अधिक नहीं। थॉम्पसन का यह कथन संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन है वंशानुक्रम से, सेकंड है वातावरण से, थर्ड है जलवायु से, फोर्थ है वंशानुक्रम एवं वातावरण से। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा यहाँ पे फर्स्ट, वंशानुक्रम से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालकों की बुद्धिमत्ता निर्भर करती है। फर्स्ट ऑप्शन है पारिवारिक परिवेश पर, सेकंड है ज्ञानवर्धन के लिए पारिवारिक भ्रमण पर, थर्ड है किस प्रकार वे अपने पर्यावरण का प्रयोग करते हैं, फोर्थ है प्रारंभिक जीवन में घर में दी गई पढ़ाई। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि बालकों की बुद्धिमत्ता किस पर निर्भर करती है। तो आंसर दीजिएगा यहाँ पे, आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट, पारिवारिक परिवेश। हमारी जो परिवार में या जहां पर हम रहते हैं वहां पर जिस प्रकार का एनवायरनमेंट होगा या वातावरण होगा तो उसी प्रकार की हमारी बच्चे की बुद्धि होती जाएगी, उसी प्रकार का विकास होता है। तो आंसर हमारे यहाँ पे हो जाए फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस सिद्धांत के अनुसार भिन्न भिन्न व्यक्तियों में विकास की गति भी भिन्न होती है? फर्स्ट ऑप्शन है अनवरत विकास का सिद्धांत, सेकंड है विकास का गति सिद्धांत, थर्ड है क्रमिक विकास का सिद्धांत, फोर्थ है एकीकरण का सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि किसके अनुसार व्यक्तियों में विकास की गति भी भिन्न भिन्न होती है। ये क्वेश्चन सीटेट में आ चुका है, आप देख चेक करना एक बार इसे। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे सेकंड आंसर हो जाएगा विकास का गति का सिद्धांत, सेकंड आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे। क्वेश्चन देखेंगे अगला, आज बाल अपराध की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, जिसके कारणवश शिक्षण प्रणाली में जटिलता आ रही है। आपके अनुसार इसका प्रमुख कारण क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है दूषित वंशानुक्रम, सेकंड है दूषित वातावरण, थर्ड है टूटा परिवार, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आज बाल अपराध की घटनाएं बढ़ रही हैं जिसके कारणवश शिक्षा प्रणाली भी जटिल होती जा रही है, तो आप के इसका कारण प्रमुख मानते हैं। तो जैसे कि बात करते हैं अभी, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे फोर्थ आंसर हो जाएगा ये सभी, क्योंकि बाल अपराध की घटना घटने का कारण है दूषित वातावरण। अगर इन्वायरमेंट जिस प्रकार का होगा, बच्चे यहाँ पे लालन पालन हो रहा है या पोषण हो रहा है, उसका विकास हो रहा है, तो उसी प्रकार की घटनाएं बच्चा करता है। जैसे बाल अपराधी उसके आसपास रहेंगे तो उसी प्रकार का बच्चा वो उन्हें मॉडलिंग या मॉडल की मान की घटनाएं करता है। वंशानुक्रम, अगर किसी की घर में इस प्रकार की चीज़ें हो रही हैं तो बच्चा भी वही चीज़ें करेगा, पेरेंट्स करते हैं वो ये, तो वंशानुक्रम से इफेक्ट होता है। टूटा परिवार, अगर घर में क्लैश है किसी प्रकार का या क्रैश है, तो क्या है कि जैसे कि घर में कुछ घटनाएं होती हैं, कोई किसी की सुनता नहीं है, तो वो जो मन करता है वही चीज़ें करती हैं, तो इस प्रकार से क्या है बाल अपराध की घटनाएं घटती हैं। तो ये आंसर हमारा फोर्थ हो जाएगा, ये सभी घटनाओं के कारण। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रत्येक छात्र स्वयं में भिन्न है, इस तथ्य का प्रमुख कारण मानते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है भौतिक वातावरण, सेकंड सामाजिक वातावरण, थर्ड है अनु वंशानुक्रम, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा प्रत्येक छात्र स्वयं में भिन्न होता है, इसका प्रमुख कारण आप क्या मानते हैं? तुम्हारा आंसर होना चाहिए यहाँ पे फोर्थ हो जाएगा, क्योंकि प्रत्येक बच्चा क्या अपने आप में भिन्न होता है या अलग होता है, तो यहाँ पे भौतिक कारण भी हो सकता है, सामाजिक कारण भी होता है और वंशानुक्रम तो होता ही है। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्कूल के वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर अधिक प्रभाव पड़ता है? फर्स्ट ऑप्शन है पाठ्यक्रम, सेकंड है पाठ्यक्रमेतर, थर्ड है अनुशासन, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि स्कूल के वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर अधिक प्रभाव पड़ता है, बुद्धि पर किसका अधिक प्रभाव पड़ता है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा पाठ्यक्रम पर, क्योंकि जिस प्रकार का पाठ्यक्रम होगा बुद्धि पर उसी प्रकार का इफेक्ट पड़ेगा। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चे के विकास में आनुवांशिकता और वातावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? फर्स्ट ऑप्शन है आनुवांशिकता और वातावरण दोनों एक बच्चे के विकास में 50-50 योगदान रखते हैं। सेकंड है समवयस्क और पैतृक का सापेक्ष योगदानात्मक नहीं होता है। थर्ड है आनुवांशिकता और वातावरण एक साथ प्रचलित नहीं होते हैं। फोर्थ है सहज रुझान वातावरण से संबंधित और या जबकि वास्तविक जीवन विकास के लिए आनुवांशिकता जरूरी है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय।
तो हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सेकंड, समवयस्क और पैतृक का सापेक्ष योगदानात्मक योगदान नहीं होता है। तो आंसर करेक्ट हो हमारा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया था? फर्स्ट ऑप्शन है एरिक एरिक्सन, सेकंड है चार्ल्स डार्विन, फोर्थ है B F Skinner, sorry third है बी एफ स्किनर, फोर्थ है जॉन डीवी। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किया गया था या विचारक द्वारा किया गया था। यह क्वेश्चन CTET 2012 में आया हुआ है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर हमारा हो जाएगा करेक्ट यहाँ पे हमारा फोर्थ हो जाएगा जॉन डीवी द्वारा, क्यों बाल केंद्रित शिक्षा की जो बारे में बताया गया है वो जॉन डीवी ने ही कहा है, तो आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय की उदाहरण है। फर्स्ट ऑप्शन है पब्लिक विद्यालय, सेकंड है सामान्य विद्यालय, थर्ड है फैक्ट्री विद्यालय, फोर्थ है प्रगतिशील विद्यालय। CTET 2012 क्वेश्चन आया हुआ है ये। तो क्वेश्चन पूछा गया कि जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय का उदाहरण है। उदाहरण पूछा है कौन सी विद्यालय का समर्थन किया है जॉन डीवी ने। तो आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट फोर्थ वाला हो जाएगा प्रगतिशील विद्यालय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है? फर्स्ट ऑप्शन है समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, सेकंड है केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित अनुदेश, सेकंड है परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, फोर्थ है बार बार ली जाने वाली परीक्षाएं। तो क्वेश्चन पूछा है कि कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है, तो क्वेश्चन ये आया हुआ आपके CTET 2012 में। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय, आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, फर्स्ट आंसर हो जाएगा समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षण में अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर, सेकंड है बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, थर्ड है रटने को प्रोत्साहित करके, फोर्थ है अग्र शिक्षण की तकनीकी अपनाकर। 2012 CTET में पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है कि शिक्षण के अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सेकंड, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजिता योजना का उद्देश्य है मैं निःशक्त बालकों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। फर्स्ट ऑप्शन है विशेष विद्यालयों, सेकंड है मुक्त विद्यालयों, थर्ड है ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन के विद्यालयों, फोर्थ है नियमित विद्यालयों। CTET 2012 में क्वेश्चन आया हुआ है आपका। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय आपके पास में। आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा फोर्थ हो जाएगा, नियमित विद्यालयों द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली की ओर संकेत करती है। फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली शिक्षा सॉरी विषय वस्तु। सेकंड है विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। थर्ड है मूल्यांकन प्रक्रिया। फोर्थ है कक्षा में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री। तो क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा जा रहा है कि शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली किसकी ओर संकेत करती है। CTET 2012 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे। आंसर करेक्ट होगा हो जाएगा हमारा यहाँ पे फोर्थ, सॉरी सेकंड हो जाएगा, फोर्थ नहीं होगा, मिस हो गया। सेकंड आंसर हो जाएगा विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। करेक्ट आंसर होगा सेकंड है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं साथ में, अगर क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो पसंद शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें। परिवार एक साधन है। फर्स्ट ऑप्शन है अनौपचारिक शिक्षा का, सेकंड है औपचारिक शिक्षा का, थर्ड है गैर अनौपचारिक शिक्षा का, फोर्थ है दूरस्थ शिक्षा का। तो क्वेश्चन यूपी टेट 2011 में आया हुआ है। तो आंसर देंगे यहाँ पे, आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा अनौपचारिक शिक्षा का। अनौपचारिक शिक्षा वो होती है जो कि हमें किसी के माध्यम से मिलती है, समाज में रखी मिलती है या घर से मिलती है या किसी के द्वारा बताई जाती है। औपचारिक शिक्षा वो होती है जो कि संस्था में कक्षा में बैठकर हमें प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, सेकंड है अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर, थर्ड है आदर्श रूप से बर्ताव कर, फोर्थ है उन्हें अच्छी कहानियां सुनाकर। यूपी टेट 2011 में क्वेश्चन आया हुआ है। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि एक शिक्षक विद्यार्थी में सामाजिक मूल्यों को विकसित किस प्रकार से कर सकता है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड, आदर्श रूप से बर्ताव कर। क्योंकि अगर टीचर का बर्ताव जिस प्रकार से होगा बच्चे भी उसी प्रकार का बर्ताव करते हैं, क्योंकि टीचर क्लास में रोल मॉडल का काम करते हैं। अगर गुस्सैला व्यवहार होगा टीचर का तो बच्चे भी उसी प्रकार का व्यवहार करेंगे, अच्छा व्यवहार होगा तो बच्चे का, टीचर का सॉरी, तो बच्चे भी उसी प्रकार का व्यवहार करेंगे। आंसर थर्ड है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे।
शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है। फर्स्ट ऑप्शन है आजीविका कमाना, सेकंड है बालक का सर्वांगीण विकास करना, थर्ड है पढ़ना एवं लिखना सिखाना, फोर्थ है बौद्धिक विकास। यूपी टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा गया ये कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है या महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे सेकंड, बालक का सर्वांगीण विकास करना। क्योंकि शिक्षा का उद्देश्य होता है कि बच्चे का विकास किया जाए अच्छी तरह से, व्यापक तरीके से सामाजिक विकास, बौद्धिक विकास, ये सारी चीज़ उसी के अंतर्गत आ जाती हैं। तो आंसर हमारे यहाँ पे सेकंड है। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। आगे के क्वेश्चन अगले सेशन में करेंगे। तो वीडियो आपको अच्छा लगता है तो पसंद करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन हम जो अपनी डालती हैं, जो हमारी TEST SERIES चल रही है, यह TEST SERIES हमारी करेक्ट आठ बजे आ जाती है, पर किसी कारणवश अगर लेट होती है तो ज़्यादा से ज़्यादा आठ बजकर पंद्रह मिनट तक आ जाएगी आपके पास में। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जब भी डेट आएगी सीटेट की तो आपको बता दी जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।